आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने मंत्रियों के साथ अब से कुछ देर में लेंगे शपथ। मध्यप्रदेश से भी कई नामों की चर्चा। एक माह तक कांग्रेस प्रवक्ताओं की टीवी चर्चाओं में भाग लेने पर रोक। इंदौर से शारजाह के लिए जुलाई से शुरू हो सकती है पहली अंतर्राष्ट्रीय उड़ान। और विश्वकप क्रिकेट शुरू, भारत का पहला मुकाबला पांच जून को दक्षिण अफ्रीका से। अब समाचार विस्तार से। नरेंद्र मोदी राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में अब से थोड़ी देर बाद दूसरे कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद उन्हें और मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएँगे। इस अवसर पर कई देशों के राष्ट्राध्यक्ष और शासनाध्यक्ष, संवैधानिक पदाधिकारी और राजनयिक भी उपस्थित रहेंगे। भारत ने पड़ोसी देशों को वरीयता देने की सरकार की नीति के मद्देनजर बिम्स्टेक देशों के नेताओं को भी आमंत्रित किया है। बांग्लादेश, श्रीलंका, किर्गिज गणराज्य और म्यांमा के राष्ट्रपति तथा मॉरीशस, नेपाल, भूटान के प्रधानमंत्री और थाईलैंड के विशेष दूत इस समारोह में उपस्थित रहेंगे। हमारे संवाददाता ने बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी भी इस अवसर पर उपस्थित रहेंगी। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी इस समारोह में मौजूद रहेंगे। इस समारोह में छह हजार से ज्यादा लोगों को आमंत्रित किया गया है। शपथ ग्रहण समारोह से पहले नरेंद्र मोदी ने संभावित मंत्रियों से मुलाकात की। चर्चा है कि मंत्रिपरिषद में मध्यप्रदेश से शामिल किए जाने वाले सदस्यों में मध्यप्रदेश से नरेंद्र सिंह तोमर, थावरचंद गहलोत, प्रहलाद पटेल को शामिल किया जा सकता है।
प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में आज सबकी निगाहें इस बात पर होगी कि गृह, रक्षा, वित्त और विदेश विभाग जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालयों का प्रभार किसे दिया जाएगा। इसके अलावा लोगों की नजरें इस पर भी रहेगी कि कितनी महिला सांसदों को मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। 26 मई 2014 के शपथ ग्रहण समारोह के दौरान सात महिलाएँ मंत्रिमंडल का हिस्सा बनी थीं। मंत्रिमंडल में तेईस सांसदों को कैबिनेट रैंक, दस को राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार और बारह को राज्य मंत्री बनाया गया था। आज शाम को होने वाले शपथ ग्रहण समारोह में लोगों की उत्सुकता इस बात पर भी है कि एनडीए के सहयोगी दलों से कितने सांसदों को मंत्रिपरिषद में जगह मिलेगी। दीपेंद्र कुमार, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली।
राज्य के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री जयवर्धन सिंह ने आज इजराइल के कॉन्सुलेट जनरल याकोब फिनकेलस्टीन से चर्चा की। श्री सिंह ने बताया कि प्रदेश के नगरीय निकायों में इजराइल के सहयोग से जल प्रबंधन की शुरूआत की जा सकती है। उन्होंने आगे कहा कि इजराइल जल संरक्षण के क्षेत्र में आदर्श है। वहां कम वर्षा के बावजूद भी पानी की बेहतर उपलब्धता है। राज्य में इजराइल की तकनीक का उपयोग रिसाइकलिंग और वाटर मैनेजमेंट तथा वाटर ट्रीटमेंट के रूप में किया जा सकता है।
लोकसभा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस के मीडिया प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने एक महीने के लिए चैनलों में प्रवक्ता नहीं भेजने का ऐलान किया है। उन्होंने अपने ट्वीट संदेश में टेलीविजन संचालकों से अपील की है कि एक महीने वे कांग्रेस प्रवक्ताओं को किसी भी चर्चा में शामिल न करें। कांग्रेस की राज्य इकाई के प्रवक्ता भी निजी चैनलों के वाद विवाद कार्यक्रमों में हिस्सा नहीं लेंगे। एक जुलाई से शुरू होने वाली अमरनाथ यात्रा के लिए ऑनलाइन पंजीयन की सुविधा शुरू हो गई है। आधिकारिक जानकारी में बताया गया है कि इस यात्रा के लिए प्रतिदिन 500 तीर्थयात्री अपना पंजीयन करा सकेंगे। इनमें से ढाई सौ यात्री पहलगाम और ढाई सौ यात्री बालतल मार्ग से यात्रा पर जा सकेंगे। इस यात्रा के लिए पंजीयन कराने वालों को अपना स्वास्थ्य प्रमाण पत्र अनिवार्य रूप से अपलोड करना होगा। साथ ही प्रति व्यक्ति ढाई सौ रूपये का शुल्क देना होगा। इस संबंध में विस्तृत जानकारी Shri Amarnath ji shrine dot com से ली जा सकती है। राजधानी के भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान का सातवां दीक्षांत समारोह कल सुबह दस बजे होगा। भौरे स्थित संस्थान के परिसर में आयोजित दीक्षांत समारोह के मुख्य अतिथि खगोल शास्त्र एवं खगोल भौतिकी अंतर विश्वविद्यालय केंद्र के emeritus professor Jayant V Narlikar होंगे। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इंदौर से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें जल्द ही शुरू हो जाएँगी। केंद्र सरकार ने इंदौर के देवी अहिल्या विमानतल को अंतर्राष्ट्रीय विमानतल बनाए जाने की घोषणा पर अमल शुरू कर दिया है। इस संबंध में गृह मंत्रालय ने विमानतल पर चीफ इमिग्रेशन अधिकारी नियुक्त करने की अधिसूचना जारी कर दी है। अब इंदौर से जल्दी ही अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू हो जाएँगी। इंदौर हवाई अड्डे के निदेशक आर्यमा सान्याल ने बताया है कि शारजाह के लिए अंतर्राष्ट्रीय उड़ान शुरू करने के लिए एयर इंडिया से बात हो चुकी है और उम्मीद है कि इसी वर्ष जुलाई से ये उड़ान शुरू हो जाएगी। हवाई अड्डे के निदेशक आर्यमा सान्याल ने आकाशवाणी को बताया कि
एक्चुअली क्या होता है, किसी भी हवाई अड्डा में ना पहले तो कस्टम का नोटिफिकेशन होना होता है, फिर इमिग्रेशन का नोटिफिकेशन होना होता है। ये दो नोटिफिकेशन अभी हो चुका है। तो हमने अभी जिन्होंने हमको एयर इंडिया ने प्रस्ताव दिया था ना चालू करने का, उनको मैं भेज चुकी हूँ। तो वो जब चालू करना चाहेंगे उसके लिए भी प्रोसीजर है, उनको डीजीसीए के समीप अप्लाई करना पड़ता है और उसके बाद जो है डीजीसीए के बाद जो है स्लॉट what का लिए ना टिकट भी तो बेचनी पड़ेगी ना। स्पेशली करीब करीब पौने दो या दो महीने लगेगा। हम पार्किंग भी बढ़ा रहे हैं यहाँ पे, है ना। अभी हमारे पास ग्यारह पार्किंग भी है, हम पंद्रह और कंस्ट्रक्ट निर्माण कर रहे हैं। पिछले साल तो हमने 32 लाख यात्री को कैरी किया। मैं ये मान सकती हूँ कि विदेश यात्रा अगर यहाँ से सीधा होगा तो उम्मीद करती हूँ Madhya Pradesh के सभी लोग पुणे या मुंबई नहीं जाएंगे, यहीं से जाएंगे। छत्तीसगढ़ का भी नजदीक है ये, तो लोगों को सहूलियत मिलेगा ना।
आईसीसी विश्व कप क्रिकेट टूर्नामेंट आज से शुरू हो गया है। टूर्नामेंट का पहला मैच लंदन के ओवल में इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला जा रहा है। उन्नीस सौ तिरासी और 2011 का विश्व चैंपियन भारत अपना पहला मैच पांच जून को दक्षिण अफ्रीका के साथ खेलेगा। पाकिस्तान के खिलाफ भारत की भिड़ंत सोलह जून को मैनचेस्टर में होगी। विश्व कप टूर्नामेंट में कुल अड़तालीस मैच खेले जाएंगे, जिनमें से पैंतालीस मैच ग्रुप स्टेज पर होंगे। प्रत्येक टीम को ग्रुप स्टेज में नौ मैच खेलने होंगे और शीर्ष चार टीमें सेमीफाइनल में पहुंचेंगी। राजस्थान से आ रही गर्म हवाओं के कारण प्रदेश में तेज गर्मी का दौर जारी है। राजधानी में हल्के बादल छाए रहने के कारण बीते दिनों के मुकाबले गर्मी का असर कुछ कम रहा, मगर राज्य के अन्य हिस्सों में तेज धूप रही। प्रदेश में अधिकांश तापमान सैंतालीस डिग्री सेल्सियस नौगांव, खजुराहो और ग्वालियर में दर्ज किया गया। वहीं छतरपुर, ग्वालियर, गुना, दतिया, होशंगाबाद, रायसेन और शाजापुर में लू का प्रभाव रहा। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक इसी तरह की गर्मी बने रहने का अनुमान जताया है। प्रदेश के दस से ज्यादा शहरों में तापमान पैंतालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक रहा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्य में कल विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर विविध कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस मौके पर जनजागृति रैलियां निकलेंगी, विचार गोष्ठियां होंगी और मानव श्रृंखला बनाई जाएंगी। रीवा जिले में जल उपभोक्ता संस्थाओं के अध्यक्ष और सदस्यों के निर्वाचन का कार्यक्रम जारी हो गया है। एक जून से नामांकन पत्र प्राप्त किए जा सकेंगे और तीन जून तक भरा जा सकेगा। खंडवा जिले में नदी पुनर्जीवन के कार्य तेजी से चल रहे हैं। इस अभियान के तहत विभिन्न जल संरचनाओं के सुधार और निर्माण कार्य किए जा रहे हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने मंत्रियों के साथ अब से कुछ देर में लेंगे शपथ। मध्यप्रदेश से भी कई नामों की चर्चा। एक माह तक कांग्रेस प्रवक्ताओं के टीवी चर्चाओं में भाग लेने पर रोक। इंदौर के शारजाह के लिए जुलाई से शुरू हो सकती है पहली अंतर्राष्ट्रीय उड़ान। और विश्व कप क्रिकेट शुरू, भारत का पहला मुकाबला पांच जून को दक्षिण अफ्रीका से। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।